इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं Reliance Power stock के बारे में। इस स्टॉक का रिजल्ट तो इतना बेहतर नहीं रहा, लेकिन फिर भी जिस प्रकार से इन्वेस्टरों की दिलचस्पी इस स्टॉक में आते हुए दिख रही है, ओवरऑल लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा कि जहां मार्केट जो है बियरिश व्यू था, मार्केट कमजोर लग रहा था, वहीं ये स्टॉक हालांकि लोअर सर्किट टच करने के बाद भी इस स्टॉक में बायरों की दिलचस्पी दिखी और ये स्टॉक जो है तीन परसेंट ऊपर तक ट्रेड होते हुए दिखा। हालांकि जो क्लोजिंग रहा वो माइनस में ही रहा है। रिजल्ट हमने देखा कि जहां पिछले क्वार्टर ये स्टॉक प्रॉफिटेबल रहा था, वहीं इस क्वार्टर लगभग चौदह करोड़ के आसपास का लॉस रहा है। रेवेन्यू में पाँच परसेंट की गिरावट दिखी है, इबीटा आठ परसेंट डाउन दिखा है, साथ में ही मार्जिन जो रहा है वो फ्लैट रहा है। लेकिन अभी भी जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर और इन्वेस्टर हैं उनको इस, इस स्टॉक को लेकर के अभी भी दिलचस्पी बना हुआ है। टेक्निकली इसके चार्ट को देखें डेली टाइम फ्रेम में तो आप पाएंगे कि इस स्टॉक का जो सपोर्ट है वो लगभग सोलह रुपये के आसपास का है और अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास ही ये स्टॉक ट्रेड होते हुए दिख रहा है। जिस प्रकार से कल के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक ने बाउंस बैक लिया है, तो पर्सनली मेरा सजेशन होगा कि इस स्टॉक में आने वाले शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में ट्वेंटी एट थर्टी तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उसके साथ ही एक ये भी जरूरी है कि ये स्टॉक ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करना चाहिए। अगर ये स्टॉक सोलह रुपये के नीचे ट्रेड करता है तो चौदह तेरह पचास तक के भी बाइंग का लेवल मिल सकता है, जो कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए। साथ में ही अगर ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज यानी कि सोलह के प्राइस के ऊपर सस्टेन करता है तो शॉर्ट टर्म के लिए आप पोजीशन ले सकते हैं। अगर सोलह के प्राइस को सस्टेन नहीं करता है तो फिर इस स्टॉक में थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन दिख सकता है। तो पर्सनली मेरा सजेशन होगा कि यहाँ से हेवीली क्वांटिटी नहीं लेना है। अगर क्वांटिटी लेना भी चाहते हैं तो क्वांटिटी लिमिटेड ही लें, ताकि साढ़े तेरह चौदह के आसपास तक का प्राइस मिले तो आप एवरेज कर सके। मैक्सिमम लोगों की गलती ये होती है कि इसी प्राइस पे पूरा पैसा डिप्लॉय कर देते हैं, उसके बाद उनके एवरेज का भी पैसा नहीं बचता और खुद को फंसे हुए महसूस करते हैं। तो ऐसा गलती से आपको जरूर बचना चाहिए।